Hello my friends and welcome to our channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा NFTs के बारे में और कैसे आप अपनी खुद की NFT या NFT collection बना सकते हैं और उसको सेल करके पैसे कमा सकते हैं। तो क्या है NFTs? मेरे ख्याल से शायद ही ऐसा कोई होगा जिसे अभी तक नहीं पता कि NFTs क्या है, पर फिर भी अगर कोई ऐसा है जिसे नहीं पता कि NFTs क्या है तो मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूं। NFT is equals to non fungible token and ये कई सारे रूप स्वरूप जाति प्रजाति में मिल जाती है and it can be small piece of art, music video और कुछ भी जो यूनिक हो इन इट्स ट्रू सेंस। यहाँ पर नॉन फंजिबल का मतलब होता है कि ये चीज़ नॉन रिप्लेसेबल है, आप इनके जैसी किसी और चीज़ के साथ इसको रिप्लेस और एक्सचेंज नहीं कर सकते क्योंकि ये यूनिक है। फॉर एग्जाम्पल, हम 100 रुपीज़ को सेम अमाउंट के यूएस डॉलर और किसी और करेंसी के साथ रिप्लेस कर सकते हैं depending on its market rates. दूसरा एग्जाम्पल हो सकता है कि आप किसी को 100 रुपीज़ का नोट दे और वो आपको 50-50 के दो नोट्स उसके एक्सचेंज में दे, तो ये हो गया फंजिबल टोकन्स, जिसको आप सेम वैल्यू की किसी चीज़ और करेंसी से एक्सचेंज कर सकते हैं। पर क्या आप एफिल टावर को ताजमहल से एक्सचेंज कर सकते हैं? क्या आप मोनालिसा की पेंटिंग को किसी दूसरी पेंटिंग से रिप्लेस कर सकते हैं?
नहीं।
Because it is unique in itself. तो ये हो जाती है नॉन फंजिबल एसेट्स। तो सेम चीज NFTs पर भी अप्लाई होती है। तो टोकन क्या है? तो टोकन एक प्रूफ ऑफ ओनरशिप है जो साबित करता है कि जो भी आपकी digital assets, image, songs, clip कुछ भी है उसके ओनर आप हो, जो कि डिजिटली मॉनिटर और ट्रैक होते हैं blockchain के ऊपर। तो अभी सवाल ये आता है कि blockchain क्या है? तो blockchain एक डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम है जिसपे बिटकॉइंस, Ethereum, डॉजकॉइन जैसी क्रिप्टो करेंसीज बेस करती है और उसको कोई सिंगल ऑर्गेनाइजेशन मैनेज या कंट्रोल नहीं करती है, जैसे कि RBI सारी बैंक और उसके रिगार्डिंग पॉलिसीज मैनेज करती है। पर blockchain में इसको मैनेज करते हैं इसमें जुड़े सारे यूजर्स। आपका कोई भी सिंगल ट्रांजैक्शन एक यूजर से दूसरे यूजर के पास जाएगा और वो ट्रांजैक्शन हुआ है उसकी कंफर्मेशन आगे के यूजर को भेज देगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने कोई एक बिटकॉइन को परचेज किया है तो वो ट्रांजैक्शन चेन में रहे सारे यूजर्स के थ्रू पास होगा और आपके ट्रांजैक्शन को वैलिडेट करेगा और इस तरह से वो इंफॉर्मेशन हमेशा के लिए blockchain में स्टोर हो जाएगी। और इसीलिए ये बहुत ही ट्रांसपेरेंट सिस्टम है और कोई सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी इसको कंट्रोल नहीं कर सकती या आपके डेटा को देख नहीं सकती और उसका यूज नहीं कर सकती।
और इसके इस मैकेनिज्म की वजह से ये काफ़ी सिक्योर भी है। तो अभी फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास कोई डिजिटल आर्टवर्क है और हम उसको NFT में कन्वर्ट कर देते हैं तो वो चीज़ भी blockchain पर आ जाती है और वो टोकन एक कॉन्ट्रैक्ट के रूप में होता है जो एक प्रूफ है कि आप उस आर्टवर्क के ओनर है और कोई उसको कॉपी नहीं कर सकता, और आप उसकी ओनरशिप करेंसी के बदले में किसी को ट्रांसफ़र कर सकते हैं और उसका रिकॉर्ड सारे यूजर्स के बीच उस blockchain में हमेशा के लिए स्टोर हो जाएगा और आपके पास।
पैसा ही पैसा होगा।
तो अभी दूसरा पॉइंट आता है कि NFT से कैसे और कितने पैसे कमा सकते हैं। Well, technically there is no defined limit. यहाँ पर लोग $0 से लेकर 91.8 मिलियन तक की सेल प्राइस पर अपनी NFT cell कर चुके हैं। ज़ीरो इसलिए क्योंकि काफ़ी सारी NFTs और NFT collections ऐसे भी है जिसको अभी तक कोई बायर नहीं मिले, क्योंकि अभी ये मार्केट काफ़ी कॉम्पिटिटिव और सैचुरेटेड हो चुका है। पर वहीं दूसरी तरफ काफ़ी सारी NFTs और NFT collections ऐसे भी है जिनकी वैल्यू लाखों करोड़ में बोल रही है और यूजर्स उनमें और भी ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं और करते ही जा रहे हैं। जैसे कि कुछ most famous NFTs like Bored Ape Yacht Club, Crypto Punks, Azuki, Doodles etcetera. In NFTs के सक्सेसफुल होने के पीछे इनकी टीम, टाइमिंग, बहुत बड़ी कम्युनिटी, एग्रेसिव मार्केटिंग स्ट्रेटजी और loyal die hard fan base है, जो कि इनकी सक्सेस के बारे में काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है। तो NFT से पैसा कमाने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि आप कहाँ तक जाने के लिए तैयार हैं और इसके पीछे कितना टाइम और एफर्ट्स लगा सकते हैं। बाय लक आप कुछ लेवल तक सक्सेसफुल हो सकते हैं, पर अगर आप इनमें सिर्फ एक इमेज बनाकर ये सोचने लगे कि आपको भी उस लेवल की सक्सेस मिले जो टॉप लेवल्स NFTs को मिल रही है, तो वो सही नहीं रहेगा। Because you will need.
Focus, commitment, sheer will.
बाकी अर्निंग की बात करें तो इसमें स्काई is the limit. अभी तीसरे पॉइंट पे आते हैं कि आप कैसे अपनी खुद की NFTs बना और बेच सकते हैं। तो इसके लिए मैं ये सीरीज लॉन्च कर रहा हूं जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप अपनी NFTs बनाएं या तो डिजाइन करें, किस तरह से अपना पूरा NFT collection तैयार करें, कैसे अपनी NFTs को यूनिक टच they by doing something different, किस तरह से आप animated NFT बना सकते हैं to differentiate yourself from the crowd, कैसे अपनी NFTs और कलेक्शन Ethereum blockchain पे अपलोड करें थ्रू OpenSea, और NFT launch करने से पहले और बाद में किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो आफ्टर ऑल this आपको NFTs और उसके क्रिएशन एंड एग्जीक्यूशन के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी एंड आपको अपनी फैब्यूलस NFT journey में शायद इससे कोई हेल्प मिल जाएगी। इसकी प्लेलिस्ट एंड रिलेटेड वीडियोस जैसे जैसे अपलोड होंगे उनकी लिंक मैं आपको कार्ड और डिस्क्रिप्शन में देता रहूंगा। तो बने रहिएगा मेरे साथ UCreator पर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहें along with fun animations. Thank you very much for joining and happy learning.